नमस्कार दैनिक शिवचाय में आप सबका स्वागत है में रश्मी शर्मा कैमरामन शुवम भगत के साथ स्मार्ट जम्मू का स्मार्ट सीटी बनाने का जम्मू वासियों से आवान किया गया वाइदा किया गया है पर उसी स्मार्ट सीटी के चलते आम जनता किस तरह से परिशानियों से जूच रही हम उसकी तस्वीर आपको बताते हैं इस समय हम दौंतली बजार में हम आपको बता रहे हैं यह जो थड़ा कहते हैं जिसको यह तोड़ा गया पर लगबग 9 महीने हो गए लगातार यह लोग परिशानी से जूच रहे क्योंकि दुकानदार हैं कामकास वाले लोग हैं पर हमको यहां के लाइब दस्तवीर हैं समय बता रहें दैनिक शीटाएं के माधियम से कितना मुश्किल है दुकाने खोलना और यहां से आना जाना यह जो आसपास के दुकान दारी काम करने वाले लोग हैं वह कितनी स्मेल और गंदगी हैं यह नौ महीने हो गया लगातार इस भी दी जारी पर कही ना कि जमू मुंसिपल कॉर्परेशन इस तरह बिल्कुल भी ध्यानी देती हैं वह भी दिखाना चाहेंगे आपको यह स्मार्ट सीटी यह देखिए यह बनाई है इन लोगों का कहना है कुछ बनाई इंसे बात भी करेंगे कि आखिर कितनी देर हो गई इनको जमू मुंसिपल के कॉर्परेशन के नोटिस में लाई है हुआ है पिछले दस बारा साल की पैंडिंग देमान है सबसे पहले पैंडिंग डिमान मैने मुंसिपल कमिशनर से की तई हिए इन पूरी ड्रेंज को तोड़के प्रौपर चैनल से बनाया जाए आफ्टर 10 ये काम चार्ट तो हुआ, उसके बाद ये काम नौ महीने से यहीं पर पेंडिंग करके चले गए है, हमने अपने कॉर्परेटर साब के नोडिफिकेशन में लाया तो वो बोलते हैं कि वाड नमबर वन के जो कॉंट्रेक्टर थे उन्होंने ये तोड़ी है, ये काम में भी हमने ये ला रख है कि ये टूटा हुआ है कर से माम कोई कुछ निये करता है, दोगले वादे हैं, बीजेपी के दोगले वादे हैं, इन्होंने कहा था 370 टूटेगी, दूद की नदिया बेहेंगी, यहां पर दूद की नदिया तो नहीं, यहां पर स्मेल देखें कि करते हैं, जब यह आते हैं, वोट के लिए तो यहां जोट के खड़े हो जाते है, आपके कॉर्परेटर की डूटी बनती है, आपके बात को अपनी परिशान नहीं है, बीजेपी के दोगले वादे हैं, कोई राजनेता, कोई MLA, कोई मंतरी, हमारी सुदबुद लेने नहीं नी आता है यहां पर सिर्फ यह बोला जाता है कि हम काम कर रहे हैं काम चल रहा है यहां पे प्रोण स्थी की कि बाद पर देख लिए पानी यहां पर कठा हो गया था समार्ट सीटी के दोगले करते हैं नहर बन जाती है जमू सिटी यह महराजा की शान की नो के अच्छ वाट के हमारे कुछ बंदों ने मिलके वह कूडा नाली उसे निकाल निकाल के हमने यहां पर डंपिंग बन करवाया यहां पर बोर्ड भी लगाया वह हमने बोर्ड लगाया उसके बाद यह नाली भी हमने बनाई है बीजे-पी के MLA देख लो राजेश गुपता जी थे हमारे फॉर्मेल MLA जी अशोक हुजुरिया जी हमारे MP जुगल की शोर शर्मा मैं दो खेवाज है दुगले बाज है इनसे कुछ नहीं होता है यह सिर्फ यह स्मार्ट सीटी की बात करते हैं इस तरह की स्मार्ट सीटी बनेगी है हम जनत करते हैं इन्हों ने करप्षन को खतम नहीं किया करफशन बढ़ाई है आप किसी डिपार्टमेंट में चले जाओं वहाँ पे करफशन के बिना बात नहीं होती है नहीं होती है अब सबसे बढ़ा मुद्दा मैं आपको एक और बताऊंगा हमारे जो बॉंड थे जो हमारे ब सब्सक्राइब के उनके माथे पे अंद्रबक्ती चाही है यहां पर कोई किसी की सुनने वालाइक नहीं है ना मेर है ना डुप्टी मेर हम किसको सुनाए अपनी बात लेने के टाइम पे यह बड़े-बड़े वादे करके गये थे यह अनिल कुमार मासुम जी जो हैं यह बह बात होती है मासुम जी बोलते हैं रेत बजरी सिमेंट हम दे देते हैं आप मिस्त्री लाके थड़े बनवाली जी है तो मुंसिफल कारपरेशन किसने रखी हैं अगर हमने यह बनाना है तो यह हमारे कॉर्परेटर क्यों है मैं बीजेपी से पूछना चाहूंगा कि काम करने जब गली बनाई है यही की टायल उठाके यही पर लगाई है और बिल जब मियर्मेंट करने आए मैंने बोला भी मैं किस चीज की मियर्मेंट कर रहे हैं यह बनाए कुछ नहीं है यह टूटी हुई है यह टूटी है तो कोई नहीं है ठीक हो जाएगी ठीक हो जाएगी और ब सब्सक्राइब एक जोड़ा नियुक्त तो यहां पर खत्राऊ जोड़ को बच्चा बिर भी जटा ना लिए नोड़ा गिरे भी यहां पर हाथ से हो सते हैं यह जो जंगला देख रहे हैं यह मैंने खुद विद दी हेलप ऑफ सम पर्सन मैंने ये खुद लगवाया दो हजार चोदा में मेरी सिस्टर की मैरे जीजा जी इस नाले में गिरते गिरते बचे हैं यहां पे कोई सपोर्ट नी थी कोई जंगला नी था कोई स्लैब नी थी यह हमने खुद लगाई यहां पे कूड़ा था यह बाउड भी देख सकते हैं आम रहे खुद ऊटाया बीजेपी के खोखले वादे हैं मैम खोखले वादे अब बीजेपी के खोखले वांदों पर हम नहीं चल सकते यह बुज़्ग आद्मी डिप्टी मेर के घर के चक्र लगा-लगा के ठख चुका है इनकी उमर तो अमौर न कि बिजेपी वाले तो आते हैं काम कुछ किया नहीं होता रिबन काट के चले जाते हैं यह आज की बात नहीं है यह आपने देखा होगा डिग्याना पुली पे भी जब कविंदर गुपता जी ने बोला था यह भोगडी जनता है यह दोगली जनता है भाड़े के टट्टू है कविंदर गुपता जी जनता को भाड़े का टट्टू बोल सकती है तो वो हम जैसो को क्या समझेंगे तो हम सबको बोलना चाहेंगे कि आज के बाद बीजेपी को हम वोड़ दानने से पहले दस बार सोचेंगे जो इन्होंने हमारे साथ किया हमारी पैचान चीनी है हमारी अ क्या स्मार्ट सीटी की तस्वीर है अनिल मासूम जो यहां के कॉर्परेटर और पूर्नीमा शर्मा जी यह वही जनता है जिनके मत पर आपको कॉंसलर बनाए अपना रिप्रेजेंटी बनाए गया ताकि आने माले समय में कोई परिशानी हो आप उनकी परिशानी को आगे ले जाएगी लगातार नौ महीने होगे यह लोग काल करें शायद पूर्नीमा सेर्मा और जो यहां के जो अनिल मासूम है कार प्रोटेशर उनके पास टाइम नहीं है टाइम मिलेगा जब दुबारा से एलेक्शन होंगे कॉर्परेशन के शहताम टाइम मिलेगा तब आके बाते भी करेंगे तब रिष्टेदारिया भी निकालेंगे पर फिल हाल उनको जंता से कोई लेना देना नहीं चाहिए अपनी वार्ड की हो चाहिए आगे पीछे के दुकान दारों कोई भी हो पर जमो मुनसीपल कॉर्परेशन के मेर से जरूर कहना चाहेंगे कि आम जंता की मुश्किलातों को बढ़ाएं मत क्योंकि जिस तरह से यह नाली है दुकान के ओपर है आप खुछ सोची कितना मुश्किल है ओपन ड्रेन है स्मेल है लोग आने जाने जो दुकान है साथ ही बताना चाहिए डाबा एक जहां पर रागीर यहां पर आकर खाना जरूर खाते हों होंगे सबसे बड़ी सवाल यह और जिसना से कहा गया भाजपा ने वाइदे तो किये थे मुल सुविधाएं देने के पर कही ना कहीं विफल रही है जिसके चलते आम जंता आज रोश में मेर से क्या बोलना है मेर साब खुद सोई हो है पूरे बाजपा सरकार सोई होई है य मेरे साब के पास जाने का कोई फाइदा नहीं है जब रिफ्टी मेरी नहीं काम करती तो मेरे साब क्या काम करें एक स्लोगन आता है जागो ग्रह जागो आप कहीं कि बड़ाने रविंदर रहना जी बड़ी-बड़ी बाते करते है ना आने वाले टाइम में जम्मू का चीफ मिनिस्टर होगा रविंदर रहना सुनके बैठ जाओ कोई चीफ मिनिस्टर जम्मू का नहीं होगा जब तक आप लोग हमारी बात नहीं रखेंगे जब तक आप सेंटर में हमारी बात नहीं रखेंगे आप जम्मू मुन्सिपल कॉर्परेशन के आगे हमारा काम नहीं करवा अगर आप जनता के लिए बड़ी मुश्किलातों का समय है अगर आप जनता की मुल सुविदाओं को महल नहीं कर सकते तो आने क्या करेंगे क्या यानि किस तोर पर यह जनता ही है जो सरकारे बनाती भी और सरकारे गिराती भी है इस युवा का रोश देख लिया, इन बुजूर्गों का रोश देख लिया, कि अगर आम जनता को आप मूल सुवी धा नहीं दे पाए, तो कहां से बनाएंगे डिजिटल इंडिया, कहां से बनेगा जमू स्मार्ट सिटी, जिसका सपना आपने दिखाया आम जनता को, क्योंकि वो पोल तो खुल जाती, आदे घंडे की बारिश में ही, जो सडके हैं नदी नाले में तबदील हो जाते हैं, तो ये स्मार्ट सिटी होती है, अगर ऐसी स्मार्ट सिटी है, तो आम जनता इससे नकारती है, पर कम से कम जो मूल सुवीध है, हमारी जनता का, जिन पर उनका अ